सब्सक्राइब करें कामता साइबर टीवी को और लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें नमस्कार दोस्तों मैं राज इस कामता साइबर टीवी पे फिर से आपका एबार स्वागत करता हूँ आज के स्वूड में हम बात करने वाले हैं कि कैसे हम जान सकते हैं बड़े ही आसानी से कि हमारे आधार नमबर से कितना मुवाईल या SIM एक्टिवेट है सबसे जादा जो दूर्पियोग सिंट का हो रहा है वो जियोपे ही हो रहा है तो आज किस वीडियो को आप सुरू से अंतक देखिए और जानिए कि कैसे MyGeo App की मदद से हम जान सकते हैं कि हमारे आधार नमर से कितना मोबाइल या सीम कार्ट एक्टिवेट है और दोस्तों यदि ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीजिसे लाइक कीजिए सेर कीजिए और यदि कोई सगेसन ये अक्वाइर हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिके और यदि आपने अभी तक हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह का कोई भी वीडियो में बनाऊं वो सबसे पहले आप तक पहुं सके धन्यवाद तो चलिए सुरू करते ही इसके लिए सबसे पहले हमें जाना है MyGU app पे MyGU app पे जाके left upper corner में three lines है उस पे हमें click करना है आप जैसे ही से click करते है first option recharge क्या है वहाँ जाना है यहाँ पे second option recharge other number से यहाँ पे आपको click करना है click करने के बाद आपको अपना जियो का जो भी number है वो यहाँ पे put करना है और put करने के बाद submit का एक button है इस button को आपको click करना है आप जैसे ही इस button को click करते हैं आपके पास वो सारा details आ जाता है देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है below mention mobile numbers are also linked to your आधार ID यानि आपके आधार ID से आपके mobile number के अत्रिक दो और number यहाँ पे दिख रहा है जो यह number issue किया गया है तो इस तरह से आप बड़ी आसानी से जान सकते हैं कि आपके आधार से कितने number जियो के अभी भी चल रहें issue हुए है उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आई होगी यद यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज से लाइक करें सेर करें यदि कुछ हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखना न भूले और यदि आपने अभी तक हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें धन्निवाद